अस्सलाम वालेकुम welcome to Classic Entertainment channel this is your narrator Samreen Shah और हम आज लेकर आए हैं episode number 54 of Irushka. The video credit goes to Ramsha Khan और हम आज पढ़ने वाले हैं एक नया twist and turn of basically a turn over of Irushka. परेशान ना हुए, कोई भी चीज़ स्किप नहीं की, किसी की बातों में आकर भी कोई काम नहीं किया गया। हम इरुष्का रोक नहीं रहे, हम इरुष्का किसी प्रेशर में नहीं आ रहे, किसी चीज़ में भी नहीं आ रहे। अल्हम्दुलिल्लाह, कोई भी व्यूज़ आ जाए, जो भी आ जाए, Irushka is going strong and I know that and my readers know that. तो मज़ीद बातें नहीं करते, किसको स्टार्ट करेंगे। और जो अभी आपको आज की किस्त शायद बेशक समझ ना आए, लेकिन अगली किस्त जब आप पढ़ेंगे, जो कि I guess Thursday को आएगी, तो आपको आहिस्ता आहिस्ता समझ आ जाएगी कि मैं इसको किस तरीके से लेके जा रही हूँ। ठीक हो गया, तो स्टार्ट करते हैं। जी, हम वहीं हैं, आप लोग परेशान ना हों, सुबह आ जाएंगे। जी जी, आप लोग भी आ जाइएगा, फिर हम सीधा घर चले जाएंगे। हम ज़्यादा वहाँ नहीं जा रहे पापा, आपको तो पता है ना, कापू अंकल हैं वहाँ। जी जी। अलान फ़ोन पे बात करते हुए एक नज़र बुराक को देख रहा था। किसी होटल के रूम में मौजूद आईने में अपनी ज़ख्मी भवें पे बैंडेज कर रहा था। पूरा का पूरा मुंह सूज गया था इसका, होंठ फट गए थे, आंखों के नीचे स्याही आ गई थी। ऐसी हालत में वो मामा पापा के सामने नहीं जा सकता था। सवाल उठते उठते सच ना निकल आए और एक नई जंग ना शुरू करते। पापा तो वली चाचू के ख़िलाफ़ होंगे या बुराक को मज़ीद जूते पड़ेंगे, जो वो दोनों ही फ़िलहाल इस चीज़ के लिए तैयार नहीं थे। अलान ने फ़ोन बंद करके बुराक को देखा। बर्फ़ का पैक मुंह पे रखो, सूजन की वजह से ज़्यादा वर्स लग रहा है। कल सुबह तक कोई सॉलिड बहाना सोचो कि मामा पापा से तो अब छुपाना नहीं है, इन्हें बताना है, क्योंकि वली चाचू ने अल्टीमेटम दे दिया कि अगर जाने से पहले रिश्ता मांग कर और फंक्शन रख कर ना गए तो फिर तलाक देनी होगी, और अगर ना दी तो वो ये मामला कोर्ट में लेकर जाएंगे। और तुम जानते हो फोर्स मैरिज का केस, वो भी एक माइनर से, एक गैर इस्लामिक मुल्क के कानून में अच्छा साबित नहीं होगा तुम्हारे लिए। खुदा के लिए चुप हो जाओ, मेरी खूबसूरती का बेड़ा गर्क हो गया है और तुम अपनी बकवास किए जा रहे हो। दर्द कम होना हो, ये खूबसूरती मुतासर नहीं होनी चाहिए। बता कितना वक्त लगेगा इससे ठीक होने में? वो जबड़े को हिलाकर इसमें कड़ाके निकालते हुए इससे पूछ रहा था। तकरीबन दो हफ्ते। अगर तुम रेगुलर आइस ट्रीटमेंट और मेडिसिन लोगे तो एक हफ्ता। एडविल रखी है, खा लो गरम दूध के साथ।
बुराक सीधा बिस्तर के साइड टेबल पे गया और दवाई के साथ दूध पीने लगा। कुछ और बता, कंसीलर तो ड्रग स्टोर से ले लूँगा, कुछ और लगाना चाहिए जिसके इनके सामने ये ज़ख़म नज़र ना आए। और ये चाचू ने मेरी शर्ट भी फाड़ दी। अपने चीड़े हुए शर्ट के कॉलर दिखाने लगा बुराक। इसकी फ़िक्र ना करो, मैं सुबह ही शर्ट और आर्निका जेल और विटामिन की के क्रीम ले आऊँगा। अब ये सब छोड़ो, तुम्हें इससे निकाह करने की ज़रूरत क्या थी? और अगर किया तो ऐसा काम क्यों कर रहे थे जिसमें पकड़ने और कुट खाने की नौबत आ गई? बीवी है मेरी, अब मैं इससे भी पर्दा करूं? मिस्टर बुराक, आपने निकाह किया है, वो भी ज़बरदस्ती इनकी नज़रों में। और बीवी नहीं मनखू है वो तुम्हारी। मुझे समझ नहीं आ रही, माना कि तुम पाकिस्तान जाकर बिल्कुल अजीब व गरीब हो गए हो। आई I mean mean, वो क्या कहते हैं, लफंगे और तरसी भी। बुराक ने अलान की बात काटी। कौम, आगे बोलकर दिखाओ तुम। वैसे तुम कौन सा सीधे हो? तुम तो अमेरिका से आकर सीधा प्रपोज़ल वगैरह कर चुके हो। बिना इजाज़त के मंगेतर बनाए इस आड़ू को घुमा रहे हो। आग से असल में तुम खेल रहे हो। मैं तो ज़ख्मी हुआ हूँ, तुम्हारा तो जनाजा निकलने लगा था, जनाजा। अलान ने अपने मुंह पे हाथ रखा। तुमसे बहस बेकार है। मैं तुम्हारी यहाँ मदद करना चाहता हूँ और तुम मेरा टॉपिक ला रहे हो। रहने दो, माना कि तुम बहुत पढ़े लिखे हो और मैं कॉलेज पास, लेकिन ये मत भूलो मैं भी ऑक्सफोर्ड में तीन महीने पढ़ा हूँ। इस जिंगर बर्गर, एप्पल वाले और मुझ में कोई फ़र्क नहीं है। तीनों बिलियनियर्स और तीनों कॉलेज ड्रॉप आउट हैं, इसलिए मुझे पता है कि क्या करना है। वह बिस्तर पर लेट चुका था और अलान इसे देखता रहा। जिंगर बर्गर, तुम वाकई पूरे पाकिस्तानी बन चुके हो और तुम बिलियनियर नहीं हो, हमारे पापा हैं। एक ही बात है। अलान हमेशा की तरह इसकी बातों पर तासुब से सर हिला चुका था और फिर फ़ोन उठाकर इरहा को मैसेज करने लगा। ऑल गुड, सॉरी एक इमरजेंसी की वजह से जाना पड़ गया, तुम बताओ सब खैरियत है ना? इधर इरहा अपने कंप्यूटर रूम के नीचे इस हैकर को ट्रेस कर रही थी और साथ में इस लड़की के वेयर अबाउट्स निकाल रही थी। जब इरहा को अपने फ़ोन से मैसेज आया, स्क्रीन से देखा तो अलान का मैसेज था। इसने अपना फ़ोन टीवी से कनेक्ट किया था। वो एलेक्स के साथ घर आई थी। मम्मी को कहकर कि वो ज़रूरी चीज़ें ले आए तो वो एक घंटे में आती है। मम्मी ने इतना ध्यान नहीं दिया, बस सर हिलाकर जल्दी आने का कहकर चल पड़ी जावेद के साथ। इरहा ने एलेक्स को कहा कि वो इसे डिस्टर्ब ना करे। वो तकरीबन चालीस मिनट में फ़ारिग हो जाएगी। इस डेड फ्लावर और इस विलन के मैसेज ने बता दिया कि मामला गंभीर है, बहुत ही ज़्यादा गंभीर। अगर इसे हल नहीं करेगी तो मुसीबत में जाएगी ही जाएगी।
साथ में अपने घर वालों को डुबोएगी। इरहा ने इसे मैसेज छोड़ा था, तुम सीधा सीधा अपनी आरज़ू क्यों नहीं बता देते कि तुम्हें मेरे हाथों मरना है और तुम्हारी एक्सपायरी डेट तो मैं तय करके सुनाऊंगी। इरहा ने वो फूल लेकर सीधा दूसरी जगह से गई ताकि पापा ना देख ले और इसे फेंकना था। मैसेज आया तो इसने फ़ोन खोला तो इसके मैसेज पढ़कर इसने अपने दांत पीसे। पहले रोने से फुर्सत हो तुम्हें तो फिर डिसाइड करना कि मुझे कैसे मारोगी। तुम काटने वाली नहीं हो, डराने वाली हो। इतना भयानक रोने और चीखने से तुमने मुझे खूब डरा दिया था। कितना कमीना है, मजाक उड़ा रहा था इसका। फिक्र क्यों करते हो? तुम्हारे लिए आदमखोर बन जाऊंगी और अल्लाह करे तुम्हारा भी कोई अपना ऐसे तड़पे और तुम्हें रोना भी नसीब ना हो। तुम गिनती गिनना शुरू कर दो अब। और तुम कौन सा बहादुर हो, सामने आने की हिम्मत नहीं है और प्री स्कूल के बच्चों की तरह बुली कर रहे हो। इसके बाद इसका कोई जवाब नहीं आया, मगर इरहा को जोश आ गया था। अभी वो इसी काम में लगी और अलान का मैसेज पढ़कर रिलैक्स हो गई। पूरी की पूरी टेंशन ये बंदा इसे भुला देता था। अब कुछ भी करके पापा को मनाना था एली के हवाले से। इरहा ने कीबोर्ड से टाइप करके भेजा, यस मैं घर पे हूँ, सामान लेने आई हूँ, फिर आप ही के घर आज स्टे करना है, मम्मी वहाँ है ना और पापा और आप ही हॉस्पिटल में हैं, मुझे इजाज़त ही नहीं दी स्टे करने की। तुम्हारा एक बार फिर शुक्रिया हर चीज़ के लिए। वैसे इमरजेंसी क्या थी? अलान का जवाब आ गया, कल बताऊंगा, thank you बोलकर मुझे शर्मिंदा मत करो रिया, अपना ख्याल रखना। और जो इस वक्त कहा था मैं भूल गया, क्या कह रही थी तुम? आई से वर्ड शुरू होता था। इरहा हंसने लगी। इसने टाइप किया, I am scared of भा। इसे पता था अलान वहाँ जज्बस हो गया था और वो भी हंसने लग गया होगा। उसी वक्त दूसरी तरफ स्क्रीन के दाएं जानिब स्क्रीन पे बज़ हुआ और वो बड़ा गौर से देखने लगी तो ठहर गई। स्लोवाकिया लेकर गए थे इन्हें, क्योंकि एक बड़ा सा ट्रक मैट्रेस की कंपनी वाले का जो आया था वो लॉन्गेस्ट रूट में यहाँ तक गया था और इरहा को पता था ऐसे बड़े बड़े ट्रक भला एक छोटे से बिल्डिंग के कसीनो के लिए क्यों आएगा। माना वहाँ रूम्स हैं, मगर इतना बड़ा ट्रक से इरहा को यही शक हुआ कि इसमें लाजमी इस क्रिस्टी की बहन और बाकी बच्चियां होंगी और इस मैट्रेस वाले ने स्लोवाकिया के बॉर्डर के करीब क्यों रोका। अब वहाँ से वो दूसरे बस या कैरी ट्रक्स में गए होंगे। मुझे वहाँ जाना होगा, लेकिन ये एक दिन का काम नहीं है। क्या बहाना बनाऊं, क्या करूँगी? अकेले भी भेज नहीं सकते। सोचो इरहा। इसके बाद इसके दिमाग में आइडिया आया और फिर वो इस चीज़ की तैयारी करने लगी।
दो हफ्ते बाद इसकी आंखें तकलीफ से खुली। आंखों के आगे धुंधलापन था। हर चीज़ सुन होती महसूस हुई। फिर कुछ आवाज़ों और कुछ चीज़ों के गुजरने पर इसने नासमझी से करवट ली, लेकिन भारी वज़न और अचानक दर आने वाली तकलीफ़ पे वो पट से आंखें खोलने लगी। ये जगह इतनी अजीबो गरीब थी, इसे समझ नहीं आया कि वो कोई ख्वाब देख रही है। दीवार के ऊपर स्याह पेंट उखड़ा हुआ था, पेंट जाले बेतहाशा लगे हुए थे। ना ये इसका कमरा था और ना ही होटल रूम। एक मिनट, वो तो स्लोवाकिया आई थी, तो ये वो सीधा फिरती से उठी। इसने देखा वो जिंदान में है। इसके एक पैर पे जंजीर लगी हुई थी, बड़ी पुरानी, भारी और बोसीदा सी। इर्द गिर्द बड़े और मोटे चूहे दौड़ रहे थे। एक मिनट के लिए तो इसे घिन सी आई, मगर इस चूहे से खौफ नहीं था। इसने अपनी गर्दन पकड़ी और क्रैक करके सीधी की। कपड़े तो कल रात वाले ही थे, मगर ये कहाँ आ गई है वो? इसने दूर दरवाजे को, जो मेटल और स्टील का भारी पुराना सा था, वो इस पूरी जगह में एक वही साफ था। इसको देखकर इसने अपना सर पकड़ा। वो ह्यूमन ट्रैफिकर से इस बच्ची को बचाने में कामयाब हो गई थी। फिर इसके बाद क्या हुआ था? फिर अचानक इसे याद आया था कि किसी ने आकर इसके मुंह पे हाथ रखा था। वो वही कमीना था, वो विलन, पता नहीं किधर से नाजिल हुआ था। बहुत शौक है ना तुम्हें माफिया की दुनिया में घुसने का, मेरी जान। Welcome to the real world. अलान से शादी जिस दिन करोगी उस दिन उसकी बेवा बनोगी। उसकी पुरानी बातों को याद करके इरहा खौफ से बिल्कुल ठंडी हो गई। तो क्या वो किडनैप हो चुकी है? No no no, mummy papa तो बिल्कुल पागल हो जाएंगे। एली, नाना और आपी। एली तो इतना बड़ा चैलेंज कबूल कर चुका था। इसकी ज़िंदगी में सब कुछ बदलने जा रहा था और अभी ही तो एक मुसीबत टली थी, वो दूसरी में आ चुके हैं। इसने सर थामे खुद को कंट्रोल किया। नहीं, पैनिक नहीं करना तुमने इरहा, नो वे। इसका लहजा ना चाहते हुए भी कांपने लगा। जितनी भी बहादुर थी थी तो वो साढ़े सत्रह साल की। बिना किसी तजर्बे के वो कैसे निकलेगी इस सब से? इसे मम्मी पापा से झूठ नहीं बोलना चाहिए था, वो इसकी राह तक रहे होंगे। अगर वो उन्हें एक हफ्ते बाद ना मिली, इसे छोड़ो राब्ता ना हुआ तो? इसे इनकी तकलीफ़ में और परेशानी में सोचकर रोना आया। फिर इसने खुद को डपटा। अभी मम्मी पापा को मत सोचो, ये सोचो कि निकलना कैसे है। वो भारी पैरों में जंजीरों समेत उठी। इसका पूरा जिस्म आग की तरह दहक रहा था और ऐसा लग रहा था लोहे से मारा हो इसे।
मगर इस ज़िंदान में ठंड ऐसी थी जैसे किसी जगह की याद दिला रही थी। फिर वो फ्रीज़ हो गई। वो विलन इसे इरुश्का बुलाता है, रशियन निक नेम से। वो रशियन नहीं था, मगर रशियन लोगों की जैसी बिल्ड थी। वो इसे कह रहा था, वो इस असल माफिया की दुनिया से मुतारफ़ करवाएगा। वो चलते हुए इस पूरी जगह को देखने लगी तो क्या वो ये रशिया आ चुकी है? और इसका जवाब इस सामने दीवार पर लिखा रशियन में अल्फाज, वो भी सुर्ख रंगत, अब न जाने खून था, पेंट, इसे पता नहीं चला, मगर जो इसमें लिखा था, इसे पढ़कर वो साख्त हो गई। Welcome to Russia Irushka जारी है। Um, I know कि थोड़ी सी जल्दी जल्दी है और छोटी छोटी है because uh, मैंने आपको बताया था कि August is a very busiest busiest month और इंशाल्लाह जो मैंने सितंबर में वादा किया था कि रेगुलर आना शुरू हो जाएगा क्योंकि मेरे कोई टू थ्री प्रोजेक्ट्स भी फिनिश हो रहे हैं और मेरे कुछ फैमिली में इवेंट्स हैं वो भी फिनिश हो रहे हैं। तो basically my September is going to be free तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह उसमें आपको डेली बेसिस पे रुश्का मिलेगा एक्सेप्ट मैं सिर्फ सैटरडे को छुट्टी लूँगी अपनी हेल्थ रीज़न की वजह से। तो आ, मेरी कोशिश ये है कि थर्सडे को किस्त ले आऊँ, नहीं तो अगर थर्सडे को किस्त नहीं आई तो फिर फ्राइडे सैटरडे संडे ये उसके बाद से फिर इरुश्का रेगुलर वे में शुरू हो जाएगा। वेंसडे और थर्सडे आपको वेट करना पड़ेगा। आज की किस्त भी आप बेयर करें, परेशान ना होएं। अभी तो आप कहेंगे कि मुर्तज़ा की एंट्री होनी थी, अभी तो बहाने अलान को चैलेंज देना था और इरहा अचानक किडनैप हो गई। Don't worry, आपको करंट अब अब जो है ना जो इरुश्का का प्लॉट है उसका मैं थोड़ा सा हिंट दे देती हूँ कि पास्ट और प्रेजेंट में अब चलेगा। जो दो हफ्ते के दौरान जो इरहा और अलान की ज़िंदगी में जो इवेंट हुए थे, जो बराक की ज़िंदगी में हुए, जो मुर्तज़ा का अराइवल होता है, जो भा उसको चैलेंज देता है, जो जो आपने स्नीक पीक पे पढ़ा है वो पास्ट में हो गया अब। और जो प्रेजेंट है now Irha is in Russia and she is kidnapped. तो आप पास्ट और प्रेजेंट अब साथ साथ पढ़ोगे क्योंकि हम हम हमें पता है, मुझे अंदाज़ा है कि आप लोगों को कितनी जल्दी थी इरहा की काबू की जर्नी पढ़ने की, लेकिन आ, आ, मतलब मेरा तो प्लान था कि आपको दूँ, लेकिन आप लोगों के अंदर इतनी जल्दबाज ज़रूर थी कि आप लोग शायद सम, समझ भूल ही गए होंगे कि ये वाकई ही एक जर्नी थी। बट मैंने एक चैप्टर्स में डिवाइड किया था, बट नो वरीज़, अब finally the time has come और आप इरुश्का को अब रियल इरुश्का की स्टोरी जो अब स्टार्ट हो चुकी है वो अब पढ़ेंगे and then you get to know कि इरहा दाऊद इरुश्का कैसे बनी और क्या वो बनती भी है या नहीं भी बनती। This is the biggest question mark of Irushka. तो फिर मिलते हैं आपसे थर्सडे को, नहीं तो फ्राइडे को, इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।